आज बात करेंगे डोज कोईन की तो क्रिप्टो करंसी मार्किट में डोज कोईन की रैंकिंग जो आती है वो आप सबको पताएगी 8 नमबर पे आता है और पिछले 7 दिन की अगर मैं इसमें देखूँ तो 16% तक नीचे आया पिछले 7 दिन में और 5% तक 24 घंटे में नीचे आ गया है तो ये डोज कोईन में इतना डाउन फॉल क्यों देखा जा रहा है और कब तक ये डोज कोईन खुद को संभालता है कब तक जो 1 डॉलर का लेवल है उसको ठीट करता है या 50-60 रूपीज पे कब तक आता है जो आज से कुछ टाइम पहले था 50 50 प्लस था और अभी ये कोईन कुछ टाइम पहले 18 या 19 रूपीए पे stable था लेकिन अब ये और भी कम हो गया एक बार डोज कोईन की बात कर लेते हैं और आज कुछ न्यूज भी है डोज कोईन को लेके उसको भी कवर करेंगे तो डोज कोईन का अगर हम बात करें तो 5.8% नीचे चल रहा है पिछले 24 गंटे में और यहां पे इसकी अगर हम मार्किट कैप की बात करें ट्रेडिंग वॉल्यूम में भी 0.68% की जो डाउन फुल है देखने को मिल रही है साथ के साथ मार्किट कैप में भी 5.8% फुली डाइलूटिड मार्किट कैप यहां पे 13% तक उपर जाते दिख रहा हमें और साथ के साथ आप यह सब चीजें देख सकते हो अल्टाइम हाई और अल्टाइम लो तो जैसे कि आप सबको पताएगी डोज कोईने 6 महिने के अंदर जो हमें रिटन दिया था वो क्यू दिया था मैं आपको यह चीज भी बताना चाहूँगा एक बार आपको मैं इसका दिखाना चाहूँगा रिटर्न की डोज कोईन ने 6 महिने में कितना रिटर्न दिया है तो 7 डेगा अगर हम ग्राफ देखें तो 16% तक 7 दिन में नीचे गया है और इसकी अभी actual price जो चल रही है वो 13-14 रुपे के करीब चल रही है जी हाँ 18-19 पे था stable था उसी पे चल रही थी कुछ टाइम से लेकिन अब 13 रुपी पे आ गया है और ये मुझे लगता है कि एक सही टाइम है डोज कोईन में इन्वेस्ट करनेगा डोज कोईन पंप करने वाला है क्यों करने वाला है उस न्यूस पे भी हम बात करेंगे तो अगर हम इसका 30 डे का ग्राफ देखें डोज कोईन का यहाँ पे तो यहाँ पे 41 परसेंट तक नीचे गया है 90 डेगा ग्राफ देखें यहाँ पर तो 42 परसेंट है और वन येर में आपको पता ही है वन येर में इसने क्या कमाल किया है ठीक है इस किसी से छुपा नहीं है और अगर ओल पे क्लिक करें तो आपको ओल का भी पता चल जाएगा जैसे कि मैं बोल रहा था तक्रीबन तक्रीबन 27,000 परसेंट और ये डोज कोईन सिर्फ एक रीजन से उपर गया था एक ही रीजन था वो थे इलोन मस्क जी हाँ इलोन मस्क ने जो लगातार ट्वीट किये थे उस टाइम पे उसी टाइम पे हमें डोज कोईन की कीमत में इतना अप देखने को मिला था और डोज कोईन ने जो लेवल्स दिखाए थे वो कही ना कहीं इलोन मस्क का हाथ था उसके पीछे एक करंसी मीम करंसी को लगातार सपोर्ट करना Elon Musk की तरफ से तो Dogecoin ने वैसे level दिखाए फिर अब Dogecoin की कहीं न कहीं price down होती दिख रही है और अब एक बार फिर Elon Musk जो है उनका event होने वाला है Jack Dorsey और Elon Musk मैं एक बार वो news दिखाना चाहूँगा आपको तो main event होने वाला है Elon Musk और Jack Dorsey agree to have the talk at upcoming bitcoin event ये event इतना special क्यों होने वाला है मैं आपको बता देता हूँ कि इस event में एक तो Elon Musk बात करने वाले हैं सबसे बड़ी बात तो यही है Elon Musk और Elon Musk उस event में event के बाद या Dogecoin पे और भी ज़्यादा खुल के बात कर सकते हैं और अगर ऐसा होता है उस event में तो कहीं न गहीं मुझे लगता है कि Dogecoin में pump देखने को मिलेगा और ये सही टाइम है अगर Dogecoin की price अभी down है और भी down है जितनी भी down है तो उसमें invest करने का सही टाइम है और अगर 21 जुलाई को कुछ Dogecoin के उपर बात होती है कुछ बड़ी announcement निकल के आती है क्योंकि Dogecoin का साथ Elon Musk हमेशा है Elon Musk का support Dogecoin के साथ रहा है और अगर इस event में वो और भी खुल के बात करते हैं Dogecoin के बारे में तो Dogecoin के जो levels है वो देखने को एक बार फिर मिल सकते हैं ठीक है तो Jack Dorsey और Elon Musk 21 July को ये event होने वाला है और क्या कुछ खास इस event में रहेगा किस coin को लेके जैदा बात होती है क्या-क्या निकल के आता है Cryptocurrency के future के बारे में तो ये सब चीजें कहते हैं न कि Elon Musk अगर एक tweet भी कर देते हैं तो price up हो जाते हैं अगर वो खुल के बात करेंगे इस event में तो आप खुद imagine करो कि Dogecoin में pump देखने को हमें मिल सकता है और देखते हैं अब इस event के बाद हमें क्या update देखने को मिलता है क्या निकल के आता इस event से तो यही थी Dogecoin के उपर news अगर Dogecoin के price डाउन हो रहे है तो आप निराश मत हो upset मत हो बस आपको patience रखना है hold करके रखना है ठीक है और जब भी आप किसी cryptocurrency में invest करें तो अपनी research के साथ करें अपना research अच्छी तरह करें हर cryptocurrency के बारे में जाने तब ही आप invest करें ठीक है बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेना और देखते हैं Elon Musk की by curiosity क्या निकाल के लेके आती है इस event के बाद तो देखना बड़ा ही दिल्चस्प होगा इस event में क्या होता है और क्या cryptocurrency market में देखने को मिलता है तो ये सब चीजे पता चलेंगी 2021 जुलाई के बाद वीडियो को लाइक शेर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेना